नमिश्कार दोस्तों मैं डॉक्टर वीना प्रदान अपनी ही चैनल हेल्दी टेल्स टिप्स बई डॉक्टर वीना प्रदान में आपका स्वागत करती हूँ आज का हमारा विश्य है पिग्मेंटेशन या जहाई कहें तो जो मेलनी नाम के चीज की कारण अपनी बॉड़ी में जो सिक्रीट होता है उससे होता है जिनके में ज्यादा सिक्रीट होता है उनका कलर थोड़ा डार्क होता है जिनके में कम होता है वो गहुआ या गोरे होता है 90% तो females में होता है 10% males में होता है अब topic के उपर आने के पहले मैं आपसे एक उजारिश करूँगी कि जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब करें बेल आइकन को भी दबा दें कि जिससे हमारी मुला काते होती रहें और हम कुछ जाने कुछ सुझाब ले topic पे हम आते हैं तो हम सबसे पहले ये सोचें कि इसका कारण क्या है कारण में सबसे पहले तो होता है कि डाइट में जो आपकी deficiency हो दूसरा हो गया आपकी दूप में जादा काम करते हों तीसरी चीज़े हो गई कि hormonal imbalance अगर आपके body में हो जैसा balance में गरबर थोड़ा होता है वो पाया जाता है कि महिलाओं में जो pregnancy होती ही या delivery होती है तब या कुछ hormones लेते हैं जैसे oral contraceptive pills या fertility को improve करने के लिए लेते हैं तब होता है या कुछ disease में जैसे PCOD जो बहुत common है जिन में कई बार तो ऐसा होता है कि हो काले निशानों से ही हम पकड़ते हैं बाकी और कोई ज्यादा problem नहीं होती दूसरा Addison's disease then hemochromatocyzosis फिर आती है बात कि कुछ medical conditions तो हो गए कुछ लोग cosmetics इतना यूज करते हैं और जिससे clean नहीं कर पाते प्रण से उसके कारण भी होते हैं तो अब हम इनके चार प्रकारों को जाने है अबीनो में क्या होता है कि white patches होते यह अनुवांशिक होते हैं जार तर जिसमें जिसे butterfly निचान भी कहते यह जादव तर प्रिडंसी और डिलिवरी में पाय जाते हैं इसमें क्या होता है कि जो जो ब्रावनिश होते हैं इसमें जो अपने मेलनसाइड्स नहीं लिए जड़ा हैं संस्क्रेन कोई जहादा को बहते हैं उनको डिप क्लीणिंग केमिकल पीलिंग से भी होता है पिर देन माइक्रो नीडिंग्स कहते हैं लेजर तेरापी पर जो लोग ये कराते हैं उन्हें ये धियान रखना पड़ता है कि अगर वो औरल पिल्स लेते हैं या कुछ हॉर्मोन्स के प्रप्रेशन लेते हैं तो हो चीज़ों को उस समय के लिए बन कर लें फिर मोस्ट कॉमन जो हो गया कि दूप में जाने पर जैसे मैं पहले जिकर कर चुकी हूं कि दूप का चश्मा और कैप लगा करके जाएं पर इसका मतलब यह नहीं होता है कि सुबह की दूप जो अर्ली मॉर्णिंग में या शाम में जब लेते हैं दूप में खड़े होकर वि कर दें तो जादा वेते हैं अगरेशन हमरा पूरा होगा वसीना डंस आएगा यूरेन आउटपुट हमरे सही होगी तो हमरे बॉड़ी वेस इन से बाहर निकले हो और हमें परेशनिया का होगी कि जो फूट्स होते हैं सीजन की सबजे होती हैं उनका सिवन में बहत अच्छ से करें जैसे आज हमारे टमाटर मिल रहा है जिसमें लाइकोपेन है तो लाइकोपेन स्किन को अच्छा रखता है फिर जो कंटीन होते हैं जिन में आईरन और विटमिन ए जादा होते हैं विटमिन ए की बात कहें तो हमारे को पालक है अंडा है ये चीज़े जादा सब की अ जालब प्वाइब करने होता है तो इतनाइए खाना होता है जो एक वक्ट में ख़त्म होगा है ना बचे ना हम उससे फृरिज अर्फुर्ज में रखें और को रिग पीते हैं तो अगर अवाइबल है और आपका फोड कर सकते हो तो कि अब्ले सकते हो फिर चाय और कॉफी चलंग बहुत हो गया है चार कप चाय ले लिए मैं हम तो कॉफी पसंद करते हैं तो कफी कई बार पीते पर इन में जोने के ट्रेन होती है वो हमरे स्किन को नुपसान पहुचाती है तो हम इनका सेवन कम से कम करें आयरन विटामिन सी विटामिन एड और सीजनल फ्रूट्स को अपनी डाइट में सामिल करें और चमती काया को अप्लाएं